So hey guys, welcome back to our YouTube channel. तो गाइस आज हम बात कर रहे हैं fifth political and physical division of world. इसमें कुछ MCQs डिस्कशन करने वाले हैं हम अंटार्कटिका के बारे में। You know Antarctica is the fifth largest continent in the world, ठीक है, जिसका 98% जो एरिया है वो आइस से कवर है। किससे कवर है? आइस से। वहाँ पे सिर्फ स्नो ही स्नो है, वहाँ पे सिर्फ शीट्स बिछी हुई हैं। किसकी? कोल्डेस्ट। तो इसको कोल्डेस्ट आर्टिक उसका अंटा इसको क्या बोलते हैं, इसको कॉन्टिनेंट बोला जाता है, ठीक है। एक बात और, Antarctica is earth southern most continent. Southern में मिलेगा आपको, is the coldest, driest and windiest continent, ठीक है। इसको कोल्डेस्ट, ड्राइएस्ट और विंडिएस्ट कॉन्टिनेंट के नाम से जाना जाता है। Has the highest average elevations of all the continents, ठीक है। हाईएस्ट एवरेज है एलिवेशन सब कॉन्टिनेंट से ज़्यादा। It is govern by the parties. कौन इसको गवर्न कौन करता है? अंटार्कटिक ट्रीटी सिस्टम करता है। और ये कब हुआ था मैं आपको आगे बताऊंगा इसके बारे में। तो इस चीज़ के बारे में आज हम पढ़ने जा रहे हैं। तो चैनल पे जो न्यू हैं चैनल को subscribe करना, बेल आइकन को प्रेस करना, ताकि आने वाली कोई भी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन होगी आप तक सबसे पहले पहुंचेगी। तो चलिए इसका थोड़ा मैप देख लेते हैं, मैप के बारे में क्या है। तो जो मेरे पास मैप था उसमें ये चीज़ इतनी इशू नहीं हो रही है, बट फिर भी मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँगा। अंटार्कटिका अगर मैं उसमें मैंने बोला कि साउथर्न मोस्ट में आपको देखने को मिलेगा, साउथर्न मोस्ट में आपको देखने को मिलेगा। तो ये देखिए आपका वाइट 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 ही अंटार्कटिका है, ठीक है। फिफ्थ लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट है इन the world में। तो इसको हम वाइट कॉन्टिनेंट के नाम से भी जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं? वाइट कॉन्टिनेंट के नाम से भी जानते हैं। एसएससी में, सीएचएसएल में ये क्वेश्चन ऑलरेडी पूछे गए हैं, तो इनको ध्यान में रखें। चलिए इसका मैं दूसरा मैप दिखा दूंगा आपको। मेरे दोस्त ये है आपका मैप अंटार्कटिका का। तो यहाँ पे देखिए बोस्टोक ये रिवर है, और यहाँ पे ये देखिए आइस शेल्फ है, यहाँ पे रोज आइस शेल्फ है, रोज सी है, साउथ पैसिफिक ओशियन है, साउथ अटलांटिक ओशन है, और यहाँ पे आप देख सकते हो उसमें आपको। तो चलिए कुछ MCQs हैं उनको डिस्कशन कर लेते हैं। अगर मैप की ज़रूरत पड़ी तो हम मैप पे ज़रूर आएंगे। फर्स्ट क्वेश्चन में देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन में बोल रहा है कि who among the following discovered the mainland of Antarctica in 1820 में। 1820 में किसने डिस्कवर की थी मेनलैंड जो अंटार्कटिका की है? तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो है फैबियन बोन बिलिंगसंग हुसैन, ठीक है, इनके द्वारा ये फाउंड की गई थी। और ये यहाँ पे कैसे आए थे मेनलैंड पे? और ये आए थे एक बोस्टोक नाम की, बोस्टोक बोस्टोक नाम की एक शिप थी। आप यूट्यूब पे सर्च करना अंटार्कटिका का जो ऐसा एटमॉस्फेयर है यहाँ पे, यहाँ पर लिविंग स्टैंडर्ड है, उसको देखने की आप यूट्यूब पे सर्च करना, आपको दिख जाएगा किस तरह से। काफ़ी सारी मूवीज़ भी वहाँ पे बनी है, वोस्टोक हॉलीवुड की मूवीज़ हैं। वोस्टोक एक शिप थी जिसके ज़रिए फैबियन बोन बेलिंगहाउसेन इसके ज़रिए यहाँ पे आए थे, ठीक है, कहाँ पे? अंटार्कटिका में।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर रहा है कि which is the highest peak in Antarctica. Antarctica में सबसे बड़ी जो पीक है वो कौन सी है? तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो है माउंट विंसन मैसिव, ठीक है। माउंट विंसन मैसिव है जो एक हाईएस्ट पीक है अंटार्कटिका में, देखने को आपको मिलेगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following mountains range divide the Antarctica into two parts. इनमें से कौन सी जो एक रेंज है, माउंटेन रेंज है जो अंटार्कटिका को टू पार्ट्स में डिवाइड करती है? तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो हो जाएगा Kuhn mount range. Kuhn mount range है वो आपको इस अंटार्कटिका को दो पार्ट्स में डिवाइड करती है, ठीक है, इस तरह से है ना मैप। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है which is the only active volcano of Antarctica. Antarctica में सिर्फ एक ही एक्टिव वोल्केनो है जो, वो कौन सा है इनमें से? साकुरजीमा, माउना लोआ, कैलुया या माउंट एरेबस। माउंट एरेबस है जो ये है active volcano of Antarctica. Exam में क्वेश्चन आ सकता है। Which is the sun not visible in Antarctica. Antarctica में सन आपको कहाँ पे देखने के, किस डेट को, किस टाइम को देखने को नहीं मिलेगा आपको, तो वो है ट्वेंटी सेकेंड मार्च से लेकर ट्वेंटी थर्ड सितंबर तक। अभी भी वहाँ पे आपको सन देखने को नहीं मिलेगा। Which is a well known flightless bird found in Antarctica. Antarctica में आपको वेल नाउन फ्लाइट फ्लाइटलेस बर्ड देखने को मिलेगा, वो है आपके यस पेंजन्स। पेंजन्स आपको वहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो ये आपके I think ये एक हॉट क्लाइमेट में सर्वाइव I think नहीं कर सकते हैं, तो तभी वो ये वहाँ पे सर्वाइव कर। अंटार्कटिका में आपको कौन सी फिश है जो स्पीशीज़ है वो देखने को मिलती है, वो है आपकी कोबिया नहीं, गोल्ड फिश नहीं, गोभी नहीं, क्रिल फिश आपको वहाँ पे देखने को मिल सकती है। उसके बाद है which of the following lake of Antarctica whose salinity is equal to that of Dead Sea. Salinity is equal to the Dead Sea किसके बराबर है, वो कौन सी लेक है, वो है आपकी बिडा लेक। कौन सी है? Beeda lake. Yes, Beeda lake is the. यहाँ पे देखिए मैच द फॉलोइंग, इस तरह से jkssb ज़रूर क्वेश्चन पूछती है, आपको पता है। दक्षिण गंगोत्री, मैत्री, भाती और अबुआ set second, Kuhn mount land, Larsemann hills, Sachimachar versus दक्षिण गंगोत्री ग्लेशियर। तो इसका जो मैच होगा वो आपका दक्षिण गंगोत्री का दक्षिण के साथ होगा और मैत्री का आपका होगा इसके साथ। Option C is the right option, ठीक है, option C is the right option. Next question देखिए, अंटार्कटिका इज द अर्थ कहाँ पे लाई करता है? नॉर्थर्न मोस्ट कॉन्टिनेंट में नहीं, मिडिल कॉन्टिनेंट में नहीं, अननाउन कॉन्टिनेंट में नहीं, साउदर्न मोस्ट में ये लाई करता है, ठीक है। आई होप यहाँ तक सबको समझ आओ।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following birds does not breed exclusively in Antarctica. इनमें से कौन सी बर्ड की जो ब्रीड है वो आपको अंटार्कटिका में देखने को नहीं मिलेगी? वो आपकी एम्पायर पेंगुइन ये तो मिलेंगे, पोलर सिकोआ ये तो मिलेगा, गोल्डन ईगल आपको वहाँ पे बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगी। तो option C is the right option. उसके बाद है which of the following which of this animals do not get in Antarctica. इनमें से कौन से आपको देखने को अंटार्कटिका में नहीं मिलेंगे? तो वो आपको पेंगुइन्स मिल सकते हैं, वेल्स मिलेंगे और पोलर वेल्स आपको बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेंगे, नहीं मिलेंगे, ठीक है। उसके बाद है लार्जेस्ट लेक कौन सी है अंटार्कटिका की? वो आपकी लेक लेसोवर्थ है, नहीं, लेक बोस्टोक, यस लेक बोस्टोक है जो आपकी लार्जेस्ट लेक है अंटार्कटिका में। आपको पता है जो फाउंडर थे जो अंटार्कटिका के, जिन्होंने मेन लैंड वहाँ पे फाउंड की थी नाइनटीन एटी ट्वेंटी में, तो वो जो वहाँ पे आए थे वो किस शिप के ज़रिए आए थे? वो वोस्टोक शिप के ज़रिए अंटार्कटिका में पहुँचे थे। तो वहाँ पे उन्हें मेन लैंड वहाँ पे फाउंड किया था। मैंने जैसे आपको बोला था कि अंटार्कटिका को कौन गवर्न करता है, तो मैंने जैसे बताया था अंटार्कटिका ट्रीटी सिस्टम, ठीक है, ये ट्रीटी सिस्टम इसको गवर्न करता है, कौन? अंटार्कटिका को। और ये आ, साइन कब हुआ था? तो दोस्तों ये साइन हुआ था आपका नाइनटीन फिफ्टी नाइन में ये साइन किया गया था, ठीक है, जो कि अंटार्कटिका को गवर्न करेगा। तो, तो ये थे कुछ MCQS जो आपके लिए मैंने लाए आज इस वीडियो में। तो I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा गाइस। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक करें, share करें और कमेंट करें। और अब हम, हमने अपने ज-, जम्मू एंड कश्मीर के जो, अ, करंट अफेयर्स हैं उनकी सीरीज़ को स्टार्ट कर दिया गया है। जैसा कि आज आपको वीडियो देखने को मिली जनवरी और फरवरी की, जनवरी और फरवरी की आपको वीडियो देखने को मिली। वहाँ पे हमने कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स से जो डिस्कशन की है, काफ़ी इंपॉर्टेंट जो इवेंट्स हुए हमारे जम्मू एंड कश्मीर में उनके बारे में बात की। और ट्राई करेंगे नेक्स्ट वीडियो भी आपके लिए जल्दी ही इसी वीक में लाई जाए, जिसमें हम मार्च और अप्रैल के करेंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में ट्राई करूँगा जो आपको मंथली मिलती रहे, जिसमें हम, अ, मई के कवर अप कर लें। एग्ज़ाम तक हम ऐसे ही कवर अप कर ले लेंगे, ताकि एक दो एग्ज़ाम का जो क्वेश्चन आपको वहाँ पे पूछा जाएगा जम्मू एंड कश्मीर के रिलेटेड, तो वो आपको काफ़ी हेल्पफुल रहेगा आपकी एग्ज़ाम में सिलेक्शन के लिए। तो इतना याद रखना है, अंटार्कटिका है जो आपका फिफ्थ लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट है, और इसको, अ, कौन सा कॉन्टिनेंट बोलते हैं? वाइट कॉन्टिनेंट बोलते हैं। और यहाँ पे नाइन्टी परसेंट जो है, नाइन्टी एट परसेंट है जो आइस शीट्स यहाँ पे बिछी हुई हैं। तो अभी ट्वेंटी मार्च से लेके ट्वेंटी थर्ड जो सितंबर होगा वहाँ तक यहाँ पे कोई भी सन विजिबिलिटी नहीं दिखेगी आपको। तो आप यूट्यूब पे ज़रूर सर्च करना ताकि आपको ये चीज़ दिख जाए। और आप हमें हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं, उनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। कोई भी क्वेरी होगी आप हमें फेसबुक पे ज़रूर पूछ ले सकते हो। तो okay guys, bye bye, take care, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में।